जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं hammond अभिधारणा, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है hammond's postulate. तो आइए जानते हैं क्या होती है hammond अभिधारणा। 1955 में जॉर्ज हैमंड वैज्ञानिक ने भौतिक कार्बनिक अभिक्रियाओं में संक्रमण अवस्था की संरचना को व्यक्त करने के लिए एक अभिधारणा प्रस्तुत की, जिसे hammond अभिधारणा कहा गया। ये बात है 1955 की, जब जॉर्ज हैमंड ने वैज्ञानिकों के सामने आने वाली समस्या के बारे में सोचना शुरू किया। समस्या क्या थी? किसी भी कार्बनिक अभिक्रिया के अंदर एक अवस्था वो आती है जहां पर बंध का टूटना और बंध का बनना शुरू होता है, स्टार्ट होता है, वो अवस्था कहलाती है संक्रमण अवस्था। अब ये वैज्ञानिकों में बहुत ही ज्यादा जिज्ञासा होती है ये जानने की कि जो वो कार्बनिक अभिक्रिया कर रहे हैं उसके अंदर बनने वाली संक्रमण अवस्था की जो आकृति होगी, ज्यामिति होगी, वो कैसी होगी। लेकिन कोई भी उस संक्रमण अवस्था की संरचना या ज्यामिति को व्यक्त नहीं कर पाया था। बस ये बात जॉर्ज हैमंड को लग गई और उन्होंने एक अभिधारणा प्रस्तुत कर दी और दे दिया एक तरीका किसी भी कार्बनिक अभिक्रिया की संक्रमण अवस्था की आकृति या ज्यामिति को व्यक्त करने का। हैमंड के अनुसार कार्बनिक अभिक्रिया में संक्रमण अवस्था की ज्यामिति या आकृति उस अभिक्रिया में अभिकारक या मध्यवर्ती या उत्पाद के संगत होगी जिसकी ऊर्जा संक्रमण अवस्था के समान होगी। बच्चों ध्यान रखिएगा, हैमंड ने बिल्कुल साफ-साफ बताया कि भाई किसी भी कार्बनिक अभिक्रिया की संक्रमण अवस्था की आकृति अभिकारक के समान भी हो सकती है, मध्यवर्ती के समान भी हो सकती है या उत्पाद के समान भी हो सकती है। लेकिन ये तभी होगी जब संक्रमण अवस्था की ऊर्जा इन तीनों में से जिसके समान भी, जिसकी ऊर्जा भी संक्रमण अवस्था के समान या लगभग समान होगी, उसकी आकृति संक्रमण अवस्था के समान होगी, संगत होगी, मेल खाएगी। ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे एक अभिक्रिया दी है, उसकी सहायता से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। इस वाली परिभाषा को थोड़ा समझिएगा, बहुत ही आसान है, बिल्कुल परेशान मत होइए। इस अभिक्रिया में आप देख सकते हैं ए बी अभिकारक सी के साथ क्रिया करता है, ये वाली संक्रमण अवस्था बनती है और इसमें दो उत्पाद बनते हैं, A plus B C. B C यहाँ पे मुख्य उत्पाद है। तो अगर हैमंड की अभिधारणा यहाँ पे लगाते हैं तो यहाँ पर इस अभिक्रिया में इस संक्रमण अवस्था की जो आकृति होगी वो अभिकारक के समान भी हो सकती है या फिर उत्पाद के समान भी हो सकती है। अब जिसकी ऊर्जा भी संक्रमण अवस्था की ऊर्जा के या तो लगभग बराबर हो या फिर बराबर हो, क्लियर है, बराबर हो या लगभग बराबर हो, जिसकी भी चाहे अभिकारक या उत्पाद, मान लो अभिकारक की ऊर्जा जो है इस अभिक्रिया में संक्रमण अवस्था के समान है या लगभग समान है, तो इसकी आकृति अभिकारक की आकृति के समान होगी। मान लो इसका विपरीत है, आगे स्पष्ट करूंगा मैं, यहां पे संक्रमण अवस्था की जो ऊर्जा है वो उत्पाद बीसी के लगभग समान है, तो इसका मतलब क्या होगा कि जो संक्रमण अवस्था की ज्यामितीय आकृति होगी वो बीसी उत्पाद की आकृति के समान होगी। ये है हैमंड अभिधारणा। लेकिन अभी भी कुछ लोगों को स्पष्ट नहीं हुआ, हुआ होगा क्योंकि यहाँ पे ग्राफ का बहुत ज्यादा प्रयोग होता है, तो मैं ग्राफ की सहायता से ही लेता हूं क्योंकि जब तक आप ग्राफ नहीं बनाएंगे आपको नंबर पूरे नहीं मिलेंगे। तो आइए ग्राफ भी देख लेते हैं कैसे ग्राफ की सहायता से आप हैमंड अभिधारणा को व्यक्त कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो ग्राफ बनाए हुए हैं, एक ऊष्माक्षेपी के लिए है, दूसरा आपका ऊष्माशोषी के लिए है। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वो होती है जिसमें ऊर्जाएं मुक्त होती हैं, जबकि ऊष्माशोषी अभिक्रिया वो होती है जिसमें ऊर्जा का अवशोषण होता है, ऊर्जा देनी पड़ती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभिकारक से आपने प्रारंभ किया, अभिकारक से क्या आती है सर, संक्रमण अवस्था आती है, ऊपर देख के आए हैं, और उसके बाद क्या बनता है, उत्पाद बनता है। स्पष्ट है जी आपको। यहाँ पे भी देखिए शुरू किससे किया, अभिकारक से किया है, उसके बाद क्या आ गई संक्रमण अवस्था, जिसको इंग्लिश में ट्रांजिशन स्टेट या टीएस कहा जाता है, और बाद में बन गया उत्पाद। अगर आप दोनों कर्व में ध्यान से देखें तो संक्रमण अवस्था की ऊर्जा सबसे ज्यादा है, जिसको ETS energy TS clear है। अभिकारक की ऊर्जा यहाँ पे ऊष्माक्षेपी में थोड़ी ज्यादा है उत्पाद की तुलना में, जिसको ईआर कहते हैं, उत्पाद की ऊर्जा ईपी है। क्लियर है। तो पहले मैं अगर आपसे बोलूं हैमंड की जो अभिधारणा परिभाषा आप ऊपर पढ़ के आए हैं, अगर यहाँ पे लगाते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया के लिए, तो बंधु बताओ यहाँ पे इस ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया के लिए संक्रमण अवस्था की जो आकृति होगी, जो ज्यामिति होगी, वो किसके समान होगी, किस पे निर्भर करेगी? तो सर देखिए किसकी ऊर्जा संक्रमण अवस्था की ऊर्जा के समान है या लगभग समान है, तो सर लगभग समान है अभिकारक की ऊर्जा के। तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया में संक्रमण अवस्था की आकृति या ज्यामिति अभिकारक के समान होगी। क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए ऊष्माशोषी अभिक्रिया की बात करें तो यहाँ पे इस अभिक्रिया में संक्रमण अवस्था की ऊर्जा किसके बराबर या लगभग बराबर है, तो उत्पाद की ऊर्जा के लगभग बराबर है। तो यहां पर संक्रमण अवस्था की जो आकृति या ज्यामिति होगी वो उत्पाद के समान होगी, उत्पाद के जैसी होगी। क्लियर हुआ। ये थी हमारी हैमंड अभिधारणा का ग्राफिक निरूपण। तो देखिए यहाँ पे सारांश क्या हुआ, निष्कर्ष क्या हुआ, ऊष्माशोषी, ये वाली राइट वाली बात कर रहे हैं, ऊष्माशोषी अभिक्रिया के लिए संक्रमण अवस्था की आकृति उत्पाद की आकृति के संगत होगी, समान होगी, परंतु ऊष्माक्षेपी ये वाली अभिक्रिया में संक्रमण अवस्था की आकृति अभिकारक के समान होगी, क्योंकि इसकी ऊर्जा इसके समान है, यहाँ पे इसकी ऊर्जा इसके समान है। क्लियर हुआ जी? अब यहाँ पे आगे बढ़ते हुए ये जानते हैं कि भाई हैमंड अभिधारणा पढ़ने का कोई लाभ भी है, कोई फायदा भी है, क्योंकि क्वेश्चन तो फायदे पे ही बनते हैं, हानियों पे बनते हैं, ठीक है ना जी। तो चलिए फिर जानते हैं। पहला है जी, यह अभिक्रिया की दर और उत्पाद के स्थायित्व को स्पष्ट करती है। बहुत सारी अभिक्रिया यहाँ पढ़ती हैं कि इस अभिक्रिया में इस उत्पाद को बनाने के लिए अभिक्रिया की दर बहुत ज्यादा होती है, अर्थात इस अभिक्रिया में ये उत्पाद ही क्यों बनता है, है ना जी। तो वहां पे उत्पाद और दर के संबंध को स्पष्ट करती है कौन, हैमंड की अभिधारणा। दूसरा है जी, एल्केनों के क्लोरीनीकरण और ब्रोमीकरण में बनने वाले उत्पादों को स्पष्ट करती है। जब आप एल्केन का क्लोरिनेशन या ब्रोमिनेशन करते हैं तो वहां पे उत्पाद बनते हैं एक से ज्यादा, तो वहां पे सवाल ये उठता है कि भाई ये ही ज्यादा क्यों बना। तो जब ये मन में आता है कि इसकी मात्रा ज्यादा क्यों है, इसकी मात्रा कम क्यों है, ये मुख्य क्यों है, ये गौण क्यों है, तो उस कारण को स्पष्ट कर जाती है हैमंड की अभिधारणा। यह एल्किल हैलाइड की एस एन वन क्रियाविधि को स्पष्ट करने में सहायक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा एल्किल हैलाइड है, ये जलीय KOH के साथ क्रिया कर रहा है। इस अभिक्रिया में संक्रमण अवस्था आती है, उसके बाद अभिक्रिया मध्यवर्ती आता है और बनता है हमारा उत्पाद। तो ये ROH जो है हमारा उत्पाद है, ये हमारा अभिकारक है, आर एक्स। क्लियर है? तो यहाँ पे अगर हम लोग ग्राफ बनाते हैं ऊर्जा और अभिक्रिया दर के बीच, जब ये अभिक्रिया आर एक्स अभिकारक से आगे जाती है तो यहाँ पे संक्रमण अवस्था दो आती है। क्लियर है? तो पहली संक्रमण अवस्था जो यहाँ पे आएगी उसके बाद यहाँ पे बनता है मध्यवर्ती, ये वाला अभिक्रिया मध्यवर्ती जो होता है कार्बोधनायन, आर प्लस से दिखाया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे संक्रमण अवस्था दो आती है और उसके बाद बन जाता है आर ओ एच उत्पाद। स्पष्ट है? तो यहाँ पे जो इस अभिक्रिया एल्किल हैलाइड की जो एस एन वन अभिक्रिया है, यहाँ पर ये निर्भर करती है संक्रमण अवस्था पहली पर। क्लियर है? तो आप बताइए कि यहाँ पे ये तो आपका अभिकारक है, है ना जी, ये आपका उत्पाद है, किसकी ऊर्जा यहाँ पे, और एक मध्यवर्ती भी आ गया है, यहाँ पे तीन चीजें हैं। फिर से बोलता हूं, ये हमारा अभिकारक है, यहाँ पे लिख भी देता हूं ब्रैकेट के अंदर ताकि क्लियर हो जाए, है ना जी। ये आपका उत्पाद है, है ना जी, और वहां तो लिखा हुआ ही है मध्यवर्ती। तो इस अभिक्रिया में संक्रमण अवस्था को व्यक्त करने के लिए तीनों चीजें हैं। पहले वाली में दो चीजें थी, अभिकारक और उत्पाद, यहाँ पे मध्यवर्ती भी आ गया है। तो आप बताइए किसकी ऊर्जा संक्रमण अवस्था के बराबर या लगभग बराबर है? क्या अभिकारक आर एक्स की? नहीं।
आरओएच उत्पाद की नहीं। मध्यवर्ती की ऊर्जा जो है, ये देखिए, मध्यवर्ती की जो ऊर्जा है वो लगभग समान है। किसके समान है जी? संक्रमण अवस्था की ऊर्जा के, थोड़ा ही अंतर है। क्लियर है, आप बात समझ पा रहे हैं? तो यहाँ पे संक्रमण अवस्था की जो आकृति होगी वो केवल निर्भर करेगी, मेल खाएगी किसकी आकृति पर? मध्यवर्ती कार्बोधनायन जो मध्यवर्ती बनेगा उसकी आकृति जैसी ही होगी एल्किल हैलाइड में बनने वाली संक्रमण अवस्था की। क्लियर है, दोनों की आकृतियां समान होंगी। कैसे पता चला? हैमंड अभिधारणा से। अतः एल्किल हैलाइड अभिक्रिया में संक्रमण अवस्था की आकृति मध्यवर्ती कार्बोधनायन के संगत होगी। यही तो समझाया था आपको। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये कुछ एल्किल हैलाइड है, एक्स यहाँ पे सी एल हो सकता है या फिर बी आर हो सकता है या फिर आई भी हो सकता है, हेलोजन कोई भी हो सकता है जी। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये आपका मेथिल हैलाइड है, ये आपका एथिल हैलाइड है, इथाइल भी बोल सकते हैं, ये आपका आइसोप्रोपिल हैलाइड है, ये आपका टर्शियरी ब्यूटाइल हैलाइड है। क्लियर है? अब यहाँ पे अगर ये अभिक्रिया इनके साथ होती है, आर एक्स की वैल्यू अगर हम लोग यहाँ पर ये रख देते हैं आर एक्स की जगह जो आपने ऊपर अभिक्रिया ली थी वहां पे आर एक्स, आर एक्स की जगह ये ले लेते हैं, इनमें से कोई सा भी हैलाइड, तो उत्पाद जो बनेगा वो क्या होगा और क्यों होगा? तो आप देख सकते हैं इस अभिक्रिया में अगर आप यहां से हेलोजन को बाहर निकालते हैं तो जो मध्यवर्ती बनेगा वो बनेगा आपको कार्बोधनायन। यहाँ पे ये चार प्रकार के कार्बोधनायन बन रहे हैं, इससे मेथिल हैलाइड से बनेगा मिथाइल कार्बोधनायन, यहाँ पे एथिल हैलाइड से बनेगा इथाइल या एथिल कार्बोधनायन, आइसोप्रोपिल हैलाइड से बनेगा आइसोप्रोपिल कार्बोधनायन और टर्शियरी हैलाइड से बनेगा टर्शियरी ब्यूटाइल कार्बोधनायन। क्लियर है? तो यहां पर देखिए, अगर आप बात करें कि उत्पाद कौन से ज्यादा होगा, तो यहां पे आप जानते हैं कि अगर स्थायित्व की बात करें तो जो आपका टर्शियरी ब्यूटाइल, ये जो कार्बोधनायन है ये आपका तृतीयक है। क्लियर है? ये अस्थायी होता है द्वितीयक से, द्वितीयक अधिक स्थायी होता है प्राथमिक से, और प्राथमिक होता है मिथाइल कार्बोधनायन से। तो यहाँ पे ये वाला जो कार्बोधनायन है, ये जो हैलाइड है आपको टर्शियरी ब्यूटाइल, इससे आपको अधिक स्थायी कार्बोधनायन मिलेगा और जैसी इसकी आकृति होगी वैसी ही एल्किल हैलाइड में संक्रमण अवस्था की आकृति होगी। क्या ये क्लियर है आपको? चलें जी आगे, अब लेते हैं अंतिम लाभ। इलेक्ट्रोफिलिक योगात्मक अभिक्रिया में बनने वाले मुख्य उत्पाद के कारण की व्याख्या करता है।
आप जानते हैं कि इलेक्ट्रोफिलिक योगात्मक जो अभिक्रिया होती है उसमें दो प्रकार के उत्पाद बनते हैं, एक मुख्य बनता है, एक गौण बनता है। मुख्य की मात्रा ज्यादा होती है, गौण की मात्रा कम होती है। ऐसा क्यों होता है? हैमंड अभिधारणा से भी ये स्पष्ट हो जाता है, क्योंकि अभिक्रिया की संक्रमण अवस्था से काफी कुछ पता चल जाता था वैज्ञानिकों को। इलेक्ट्रोफिलिक योगात्मक अभिक्रिया का मुख्य उदाहरण है मार्कोनिकोफ अभिक्रिया। तो मार्कोनिकोफ अभिक्रिया में भी हैमंड अभिधारणा लगती है, मगर कैसे, आओ देख लेते हैं। यहाँ पर जब ये अभिक्रिया जाती है, ये आपका यहाँ पे एल्कीन है, एच बी आर के साथ में इलेक्ट्रोफिलिक योगात्मक अभिक्रिया होगी, जिससे दो प्रकार के उत्पाद बनेंगे, एक ये वाला मुख्य होगा, दूसरा गौण होगा। तो यहाँ पे सवाल ये उठता है कि ये मुख्य उत्पाद क्यों बना और ये गौण क्यों बना? तो इसकी व्याख्या भी हैमंड अभिधारणा के द्वारा सरलता से हो जाती है। कैसे, आई जानते हैं। देखिए बंधु, ये आपका यहाँ पे एल्कीन है, ये एच बी आर के साथ क्रिया करती है और यहाँ पे ये बनती है आपकी संक्रमण अवस्था एक। पहचान लीजिए इसको। ये देखिए यहाँ पे ये जो पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन है, ये यहाँ पे ध्रुवीय एच पर यहाँ पे अटैक करते हैं, जिससे ये वाला बॉन्ड जो है देखिए डॉट डॉट दिखाया हुआ है। ध्यान से देखिए एच बी आर के बीच का बॉन्ड भी डॉट डॉट दिखाया हुआ है। तो यहाँ पे बॉन्ड, ये बॉन्ड टूटना शुरू हुआ है और कार्बन एच के बीच बॉन्ड बनना शुरू हुआ है, एच बी आर के बीच भी बंध टूटना शुरू हुआ है। तो ऐसी अवस्था कहलाती है संक्रमण अवस्था। और उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं टर्शियरी कार्बोधनायन, ये इस अभिक्रिया का मध्यवर्ती है। तो अगर यहाँ पे ग्राफीय निरूपण करते हैं, ग्राफ बनाते हैं ऊर्जा और अभिक्रिया के दर में, और यहाँ पे इस अभिकारक और इस उत्पाद और इस मध्यवर्ती और संक्रमण अवस्था के लिए ग्राफ बनाएँगे तो कुछ ऐसा बनेगा। क्लियर है जी? ये आपका अभिकारक है, क्लियर है जी एल्कीन, ये आपका उत्पाद है। और यहाँ पे ये संक्रमण अवस्था एक है, उसके बाद आपका मध्यवर्ती बनता है ये वाला तृतीयक वाला, देखिए ये रहा मध्यवर्ती, उसके बाद संक्रमण अवस्था दूसरी आती है और अंत, फिर आपको अंतिम क्या मिल जाता है, उत्पाद। क्लियर है, ये आपका योगात्मक उत्पाद है। मार्कोनिकोफ अभिक्रिया के दो बनते हैं। तो यहाँ पे सवाल ये है कि ये मुख्य क्यों बना? तो देखिए यहाँ पे इस अभिक्रिया की जो संक्रमण अवस्था एक है उसकी ऊर्जा किसके बराबर या लगभग बराबर है, बराबर या लगभग बराबर। तो सर इसकी ऊर्जा काफी कम है, अभिकारक की, उत्पाद की तो बहुत ही कम है। ये मध्यवर्ती जो आप यहाँ पे देख रहे हैं इसकी ऊर्जा लगभग इसके समान है। स्पष्ट है आपको? तो संक्रमण अवस्था की जो ऊर्जा है वो मध्यवर्ती के बराबर है। तो मध्यवर्ती यानी कि आपका टर्शियरी कार्बोधनायन की जो आकृति होगी उसके जैसी ही आकृति होगी, उसके जैसी संरचना होगी संक्रमण अवस्था की। तो संक्रमण अवस्था बनेगी, हाँ बनेगी, और कार्बोधनायन की जो आकृति है वैसी ही बनेगी। इस कारण यहाँ पे इस अभिक्रिया की दर जो है वो निर्भर करेगी टर्शियरी कार्बोधनायन के बनने पर। तो टर्शियरी कार्बोधनायन यहाँ पर बनेगा और जिस पर आपका ये वाला जो बी आर है ये अटैक करेगा, जिस कारण ये उत्पाद मुख्य होगा और ये गौण होगा। तो आप देख सकते हैं कि मार्कोनिकोव में आप बोलते भी हैं, क्या बोलते हैं कि एच बी आर का ऋणात्मक भाग उस द्विबंधित कार्बन पे जाता है जिसपे एच की संख्या कम होती है। ये आप रट के आते हैं, यानी ये बी आर यहाँ पर जाएगा अगर कोई आपसे पूछता है। लेकिन सवाल ये क्यों जाएगा, तो उत्तर ये है कि हैमंड की अभिधारणा स्पष्ट कर देती है कि इस अभिक्रिया की संक्रमण अवस्था जो है उसकी आकृति निर्भर करती है, उसकी आकृति होती है टर्शियरी मध्यवर्ती के समान, और जब इस पर निर्भर करेगी मध्यवर्ती की आकृति पे तो अभिक्रिया की दर भी इसी पे निर्भर करेगी, और इसमें जो बी आर का अटैक होगा वो इस वाले टर्शियरी कार्बन पे होगा, जिस कारण ये मुख्य उत्पाद बनेगा। क्लियर है? तो बच्चों ये हमने जाना यहाँ पे इसके लाभ, क्योंकि संक्रमण अवस्था जो होती है अभिक्रिया की वो क्रियाविधि में काम आने वाली चीज होती है, और क्रियाविधि के द्वारा आप बता सकते हैं कौन सा उत्पाद मुख्य होगा और कौन सा गौण होगा। तो अभिक्रियाओं की क्रियाविधि को बताना काफी सरल हो गया था हैमंड अभिधारणा की सहायता से, लेकिन लेकिन इसमें कुछ कमियाँ थी और कमियाँ भी काफी बड़ी थी, जिसकी वजह से हैमंड अभिधारणा सारी अभिक्रियाओं में पूर्ण रूप से लागू नहीं हो पाती है। क्या है वो कमियाँ जिसकी वजह से हैमंड अभिधारणा फेल हो जाती है, असफल हो जाती है? आइए उनको भी जान लेते हैं। पहला है जी, यह ऊष्मा गतिकी और बल गतिकी में संबंध स्पष्ट नहीं कर पाती है। अगर हैमंड अभिधारणा को ध्यान से आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे ऊष्मा गतिकी और बल गतिकी में कोई संबंध होता है ऐसा बिल्कुल भी पता नहीं चलता, कहीं भी आपको क्लू नहीं मिलेगा, कहीं भी आपको ऐसा संबंध दिखता हुआ बनता हुआ दिखाई नहीं देता है, जबकि संबंध होता है। तो ये इस संबंध को मानती नहीं है या स्पष्ट नहीं करती है। क्लियर हुआ कौन? हैमंड अभिधारणा, ये गलती है। और दूसरी सबसे बड़ी कमी जो है, जो जिसकी वजह से ये पीछे हट गई धारणा, असफल हो गई, सबसे बड़ी वो ये है कि आ, किसी भी अभिक्रिया के अंदर दो चीजें मुख्य होती है, और मुख्य चीज होती है सक्रियण ऊर्जा। अगर आप रासायनिक अभिक्रियाओं को पढ़ेंगे, बल गतिकी को पढ़ेंगे, तो आप पाएँगे कि भाई जो अभिक्रिया होती है उसमें संक्रियण ऊर्जा पे बहुत ज्यादा निर्भर करती है क्या आपकी अभिक्रिया की दर। तो यहाँ पे एंथैल्पी को तो ये मानती है कि हाँ भैया ऊर्जा जो है वो लगभग समान या समान होनी चाहिए, है ना, लेकिन सक्रियण ऊर्जा को नजरअंदाज कर देती है, जो बिल्कुल भी सही नहीं है। किसी भी अभिक्रिया की दर सक्रियण ऊर्जा पे निर्भर करती है, लेकिन ये उसको मानती नहीं है। तो ये दो बड़ी कमियां थी जिसकी वजह से हैमंड अभिधारणा को असफल करार दिया गया। क्लियर है? तो बच्चों आपको स्पष्ट हो गया होगा हैमंड अभिधारणा क्या होती है। Thanks for watching.